हाय फ्रेंड्स, अगर आपको आर्मी रैली बहाली में जाना है और आपको आचरण apply करना है तो पहले की तरह इस बार का प्रोसेस बदल गया है। पहले एसपी ऑफिस से जाके आप आचरण apply करते थे, लेकिन अब इसका ऑनलाइन प्रोसेस हो गया है, यानी RTPS site से जिससे जाति या निवास को apply किया जाता है, उसी साइट के माध्यम से आप आचरण के लिए भी apply कर सकते हैं, जिसे character certificate भी कहा जाता है। अगर आपको character certificate यानी आचरण apply करना है तो आपको RTPS site पे आना पड़ेगा। इस साइट का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जहां से आप उस लिंक पे क्लिक करके इस साइट पे रीडायरेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं, आपको अगर character certificate apply करना है तो कैसे आप apply कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इस साइट के माध्यम, उस लिंक के माध्यम से इस साइट पे आ जाना है और यहाँ पे आपको आवेदन, online आवेदन दें के नीचे लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं और इसके नीचे गृह विभाग लिखा होगा और इसी गृह विभाग में एक ऑप्शन है आचरण प्रमाण पत्र के लिए आवेदन, इसी पे आपको क्लिक करना है। अगर आप इसे इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको इंग्लिश पे क्लिक करना है। इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा अप्लाई ऑनलाइन में RTPS सर्विसेज और RTPS सर्विसेज के नीचे ही लिखा होगा होम डिपार्टमेंट। इसी होम डिपार्टमेंट के नीचे लिखा होगा इशू ऑफ character certificate. तो आप अगर इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो ये लिखा हुआ मिलेगा आपको इशू ऑफ character certificate. अगर आप इसे हिंदी में करना चाहते हैं और हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी में ये लिखा मिलेगा आपको गृह विभाग, और गृह विभाग के नीचे ही होगा आचरण प्रमाण पत्र के लिए आवेदन। इस पर आपको क्लिक करना है तो ये आपको दूसरे पेज पे आपको रिडायरेक्ट करेगा, जहां से आप आचरण के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं इसमें क्या-क्या आपको फिल करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। इसमें आप जेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको कोई अभिवादन चाहिए तो उस पर सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं चाहिए तो नहीं सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें एप्लीकेंट का नाम और इसमें हिंदी में उसका नाम होना चाहिए, फादर नेम, इसमें हिंदी में फादर नेम, मदर नेम और इसमें हिंदी में मदर नेम, और ये आपको नहीं फिल करना है। इसमें आपको एक मोबाइल नंबर देना है और इसमें आपको एक valid ईमेल एड्रेस देना है और यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट किया हुआ मिलेगा। इसमें डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ब्लॉक सेलेक्ट करना है। इसमें विलेज का आपका नाम फिल करना है, इसमें विलेज का नाम हिंदी में फिल करना है। यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का नाम फिल करना है, इसमें हिंदी में फिल करना है। डाकघर, पुलिस स्टेशन आपको सेलेक्ट करना है, वार्ड नंबर इसमें आपको फिल करना है, ग्राम पंचायत जो आपका पड़ता है, ग्राम पंचायत या नगर निगम या नगर परिषद या नगर पंचायत जो भी आपका गांव उस लिस्ट में आता है उस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आपको पिन कोड फिलअप करना है और अगर आपका एड्रेस अभी प्रेजेंट में अलग है तो इसमें अलग फिल करना है, अगर ऊपर के जैसा है तो इसमें सेम पे क्लिक कर देना है। ये आप ऑटोमेटिक सब फिल हो जाएगा अगर सेम है तो। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है जो कि 20 के बी से ऊपर और 200 के बी से नीचे होना चाहिए। और पेशा आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। आवेदन का उद्देश्य आपसे पूछा जाएगा तो इसमें सबसे ज़रूरी बात है कि आपको इसमें सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है, अन्य कोई कार्य जिसके लिए समक्ष प्राधिकार द्वारा पुलिस सत्यापन प्रतिवेदन को आवश्यक समझा जाए, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद इसमें स्पेसिफिक देना है, यानी किस उद्देश्य के लिए, तो यहाँ पे आपको लिखना है आर्मी रैली, आर्मी रैली लिखना है और इसमें हिंदी में लिख देना है आर्मी रैली। अगर ये आप दोनों नहीं फिल करते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो आगे नहीं प्रोसीड होगा। और इसमें आपका पिछले दो वर्षों से अधिवास विवरण, यानी दो साल से जहाँ पे आप रह रहे हैं उसका इसमें विवरण डालना है। तो वर्तमान में, वर्तमान या पिछला जो भी है उसको फिलअप करना है, जिला डिस्ट्रिक्ट यानी फिलअप करना है, पुलिस स्टेशन, और इसमें अपना फुल एड्रेस डालना है, गांव का नाम, पोस्ट ऑफिस और थाना, और जितने महीने से आप वहाँ पे रह रहे हैं उसको यहाँ पे फिलअप करना है और यहाँ पे एग्री करना है। अप्लाई फॉर द ऑफिस, यहाँ पे जब आप उस ऊपर अप्लाई कीजिएगा, यहाँ पे सब फिलअप कीजिएगा तो यहाँ पे अपने आप ही फिलअप हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिलअप करना है और आगे सबमिट कर देना है। ये सभी चीज़ें फिल कर लेने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा को भी फिल कर लेना है, फ़ोटो अपलोड कर लेना है और यहाँ पे आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक कीजिएगा ये आगे के लिए प्रोसीड हो जाएगा। देखिए आगे प्रोसीड होता है तो अगला पेज, पेज क्या आता है उसमें क्या आपको फिल करना है। ये सबमिट होना शुरू हुआ और ये आगे देखिए यहाँ पे सब कुछ फिलअप हो गया। अब इसको आगे प्रोसीड करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अटैच एनेक्स्योर पे क्लिक करना है। एडिट कैंसिल, अगर आपका कुछ गलत हुआ है तो एडिट पे क्लिक कर सकते हैं और इसको कैंसिल करना है तो कैंसिल भी कर सकते हैं, या आपको फिर से न्यू फिलअप करना है तो click here to initiate new application पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन इसको आगे आपको प्रोसीड करना है तो यहाँ पे अटैच एनेक्स्योर पर क्लिक आपको कर देना है। यहाँ पे आपको क्लिक करते ही यहाँ पे सिलेक्ट दस्तावेज़ में आप PAN card, Aadhaar card, passport, photo, स्वास्थ्य बीमा या ड्राइविंग लाइसेंस जो भी आपके पास है उसको आपको क्या करना, पहले फ़ोटो कॉपी करा लेना। फ़ोटो कॉपी करा के उसको बाद आपको उसे एक मतलब फ़ोटो क्लिक करके उसे 20 से 200 के बी के अंदर उसको रिसाइज कर लेना है, उसके बाद आपको अपलोड करना है। लेकिन document को आप अपलोड करना चाहते हैं उसका फ़ोटोकॉपी करा लें और उसे कम एमबी में कन्वर्ट कर लें ताकि उसे अपलोड करने में आसानी हो। और ये सभी काम आप मोबाइल से कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको जो भी passport, PAN card, Aadhaar card जो भी करना है उसको क्लिक करना है और यहाँ से आपको चूज फाइल कर लेना है। गैलरी में जाकर उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और सेव एनेक्सचर पे आप क्लिक करिएगा तो आगे ये प्रोसीड हो जाएगा और आपका एक रिसीविंग जनरेट हो जाएगा जो कि इस प्रकार से होगा। आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपको एक ऐसा रिसीविंग आपको प्रमाण पत्र मिल जाएगा, पुलिस आचरण प्रमाण पत्र। और कुछ दिनों के बाद ही आपके पास थाना से कॉल आएगा और आपको बुलाया जाएगा आपको वेरिफिकेशन के लिए। तो उसमें आपको जो भी आप document उसमें लगाए हैं उसका फ़ोटोकॉपी आपको लेके जाना है और उसका ओरिजिनल भी, और वहाँ से चौकीदार से वेरीफाई करा के उस पर साइन करा के कंप्यूटर ऑपरेटर के पास जाके अपने सभी जो भी आपने फिल किया उसको मैच करा के आप वहाँ पे साइन करा सकते हैं। और उसके कुछ ही दिनों बाद ये आपके पास मैसेज आएगा और उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने आचरण प्रमाण पत्र को। अब किसी भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। पहले जाके आपको एसपी ऑफिस से apply करना पड़ता था, लेकिन अब वो सभी प्रक्रिया इस बार से बदल गया है। आप उस आचरण प्रमाण पत्र के लिए आप online apply करके आप online उसे ही प्राप्त कर सकते हैं। जैसे आप जाति या निवास को online apply करके उसे आप online ही डाउनलोड कर लेते हैं, वैसे ही आपको आचरण प्रमाण पत्र के लिए भी आप कहीं भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप उसे online apply करके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जब आपके पास ये मैसेज आ जाए तो आप यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करें ऑप्शन से यहाँ पे इस पर क्लिक करके आप अपना application reference number, applicant name और सबमिशन डेट डाल के आप जिस दिन apply किए हैं उस पर डाउनलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करके अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आर्मी_रैली के लिए हंड्रेड परसेंट valid है।